आगे जा पिर पॉटूटूब पर्टिव इंडिया निये तई किया है कि फिल्म इंडर्स्ट्री में काम करने वाले हजारों नए लाखो अभी नेता है, अभी नेतरी है, टिकनी सीर, फोटोग्रापर है, लाइटिंग में काम करने वाले लोग है, प्रोडूर्सेर है, डिरिक्डर है, और लेवर गूस में काम करने वाले है क्वाइशें, लोगों को जिनको मकान नहीं, उनको सरकार के दरफ से मकान दिलाने की युजना भी हम मतलब अमल में रानी का काम करनी वाले हैं उसके साथ-साथ कलाकारोंगी जो समझ यह होती है उनको उनका हाग में देने के लिए बहुत बार नए प्रोडूसर डाइरेक्टर को कि फिल्म वालों को टेटर मिलता नहीं वो मिलना चाहिए और नए-नए कलाकारों को भी मतलब किस तरह काम मिलना चाहिए उसी तरह मतलब हम उनकी जो अलग-अलग समझे उसको हल करने के खांज् devi जिर्ग 쓸 चाहिए और उसके साथ-साथ Müथलब कावरा जी उसके इसके वह अपने वई स्वामी जी जो कलाकार है वह मतल dire इसमें है और इस्सकी कई कालागारों को लेकर हमने कमीटी बनाए हमारे काईलाज मासुम जनरल सेकरेटी है तो मुझे लगता है कि फिल्म जगत के लोगों को मदद करने के लिए ही रीपपलियन पार्टी ने ये निर्मे ले लिया है क्या जूरत पड़ गए थी मतलब उनके बारे में होती रती है तो ऐसे लोगों को मदद करने के लिए हमने ये कदम उठाया है और रीपपलियन पार्टी ताकस से ये सभी कालागारों को पूरी मदद करने काम करने वाले है करने वाले हैं तो मुझे लगता है कलागारों को पूरी मदद करने का काम आर्पाय करें करें नहीं को कारें हमारा काम करें रहे हैं लेकिन हम जो हमारे साथ आने वाली जो कलागार रहे हैं जयलों दलीत नहीं है मतलब वे नॉन दलीत लोगों की बड़ी संक्षा इसमें है तो मुझे लगता है कि रीपबलियन पार्टी बाबासा अंबिडगर जी की पार्टी है सबी लोगों को मदद करने वाली पार्टी है और उनका काम उनको करने दो लेकिन रीपबलियन पार्टी अपने स्टाइल से कलाकारों की सुरक्षा करने का काम करेगी आप दी फिलम में आ रहे हैं सुनाया सर कि फिलम मोवी आरे इसमें आप दी जिखाई देंगे अब आप दे तक तो पहुंचा लेकिन पढ़ ने पहुंचा हूं लेकिन अभी पढ़ तो आनी कि कोई अभी ताम पे नहीं नहीं अब देखते हैं अगर कोई फिलम अगरा इंसी मेरे लायक अगर निकल दे तो मैं उसमें जरूरू करूंगा करूंगा